फंगल इंफेक्शन नाखुन में किन परिस्तितियों में जाबा होता है। हो सकता है कि आपको डाइबेटीज यानि शुगर की परिशानी हो। हो सकता है कि आपके पैरों और हातों के नाखुन के पास जो रत संचार है वो सही नहीं है। हो सकता है कि आपके नाखुनों के आसपास गीलापन जादा रहता है ये कब रहेगा अगर आप नहाने के बाद अपने नाखुन और पैरों की उंगलियों के बीच में सूखा अच्छी तरह से नहीं करेंगे या आपको पसीना जादा आता है या बहुत लंबे समय तक जूते भू刑ते में नाखुनों में वर फंगल इंफ्यक्शन जाबा होता है जो टालाव या सविंग पूल में तेराकी जाबा करते हैं इसके अलावा हो सकता है कि आपके परिवार में वर किसी को नाखुनों में फंगल इंफेक्शन हो और उनके तॉलिये या कपड़े छूने से आपको भी हो गया है